स्वागत है आप सभी का Destination IAS के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर और आप जुड़ रहे हैं हमसे RAMBAAN Series में। फिर से आपने एक कॉपी अपनी भेजी है और इसके ऊपर हम अपनी इनपुट्स देंगे ताकि अगली बार आप जब कोई कॉपी लिखे तो और ज्यादा इफेक्टिव राइटिंग हो सके। चलिए, आपने क्या क्वेश्चन चुना है? क्वेश्चन है write a short note on scope and benefits of farm mechanisation in Bihar. चलिए, फार्म मैकेनाइजेशन और स्पेशली बिहार के संदर्भ में आपसे प्रश्न पूछा गया है। देखते हैं आपने क्या लिखा है। पहला आपने इंट्रोडक्शन में लिखा है farm mechanisation is the application of engineering and technology in agricultural operation, it improve productivity, water control, storing and processing etcetera. तो आपने बेसिकली क्या किया है कि इंट्रोडक्शन में फार्म मैकेनाइजेशन क्या होता है उसके बारे में आपने जानकारी दी है। हालांकि फार्म मैकेनाइजेशन के बारे में आपने जानकारी देके अच्छी शुरुआत की है, लेकिन अगर आप इस, अ, इंट्रोडक्शन के जगह पे कुछ और लिखते, जैसे अगर आप ये लिखते कि एक वर्ल्ड बैंक का एक रिपोर्ट है जिसके अनुसार 2050 तक भारत की 50% जनसंख्या अर्बनाइज हो चुकी होगी और जो लेबर अवेलेबल है for, uh, agricultural purpose that will be reduced to 25.7% या अप्रोक्सीमेट 25% भी आप लिख सकते हैं। So to increase the productivity of agriculture, mechanisation is the need of the time. तो यहां पे आप एक इंट्रोडक्शन ये लिख सकते थे, या फिर इंट्रोडक्शन में आप ये भी लिख सकते थे कि, कि global average of farm mechanisation is 90 to 95%, whereas the farm mechanization in India is 40 to 45%, though there is no official data available on the, on the same in, uh, respect to Bihar, but due to several reasons we can assume that the level of farm mechanization in Bihar is way behind the national average. That's why we need to improve farm mechanization in Bihar. अर्थात कि अगर हम लोग विकसित देशों की बात करें तो वहां पे फार्म मैकेनाइजेशन जो है वो 90 से 95% है। भारत की बात की जाए तो यही दर जो है वो 40 से 45% है। हालांकि हमारे पास कोई आधिकारिक जानकारी उपलब्ध तो नहीं है, लेकिन कई एक कारणों से हम मान सकते हैं कि बिहार की जो फार्म मैकेनाइजेशन की जो दर है वो राष्ट्रीय औसत से काफी पीछे है, इसलिए भी बिहार में फार्म मैकेनाइजेशन की जरूरत है। ये अल्टरनेट्स हैं जो आप इस्तेमाल कर सकते थे, हालांकि आपकी भी शुरुआत बहुत अच्छी रही। चलिए देखते हैं आपने और आगे क्या लिखा है। आपने लिखा है स्कोप ऑफ फार्म मैकेनाइजेशन, यानी फार्म मैकेनाइजेशन के क्या स्कोप्स हो सकते हैं। पहला आपने लिखा है improved irrigation facility in the state.
चलिए बहुत सही, सही आपने कहा कि इरिगेशन की सुविधा में वृद्धि होगी, लेकिन अगर आप यहाँ पे लिख देते ना कि improve irrigation facility in state through solar pumps या फिर through solar pumps through Kusum, PM Kusum Yojana, तो यहाँ पे क्या हो जाता कि आप इस पॉइंट को और इंप्रेसिव या अट्रैक्टिव बना सकते थे। फिर आपने क्या लिखा है, introduction of high yielding varieties of seed. चलिए देखिए ये आपने क्या किया ना, यहाँ पे आपने एक वेग पॉइंट या फेक पॉइंट डाल दिया। क्यों, सोच के देखिए कि दो टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल हुआ है या होता है इंप्रूव्ड सीड वैरायटी को डेवलप करने में, लेकिन farm mechanization is effectively use of machine instead of animal और human in production process of agriculture. तो यहाँ पे ये आपने एक फेक पॉइंट डाल दिया है, इसको आपको नहीं डालना चाहिए था। फिर आपने क्या लिखा है, introduction of high dose of fertilizers and pesticide for different crops. अरे ये भी आपने गड़बड़ लिख दिया है। आप जब फार्म मैकेनाइजेशन का इस्तेमाल करते हो तो आपका जो use of fertiliser and insecticide होता है वो घट जाता है, बढ़ता नहीं है, यानी कि हाई डोज नहीं होगा, लिमिटेड या लो डोज होगा, यानी यहाँ पे भी आपने गड़बड़ कर दिया। चलिए आपने और क्या लिखा है, introduction of new crops in different part of the country. चलिए सही बात है क्योंकि ग्रीन हाउस से या फिर जो स्प्रिंकलर्स है या फिर ड्रिप टेक्नोलॉजी है, इसके कारण क्या हुआ है कि बहुत सारे ऐसे फसलों को हम देश के दूसरे भागों में भी उगा पा रहे हैं जो कि अब तक संभव नहीं था। लेकिन यहाँ पे आप, आपको ध्यान ये भी देना चाहिए था कि फार्म मैकेनाइजेशन के बारे में जो प्रश्न पूछा गया है वो बिहार के संदर्भ में पूछा गया है, तो आपको यहाँ पे कंट्री की बात ना करते हुए बिहार के बारे में जानकारी देनी चाहिए थी। फिर आपने क्या लिखा है, multiple cropping system and intensive cultivation followed in different part of state and country. फिर वही कंट्री आपने लिख दिया है, नहीं लिखना चाहिए था क्योंकि प्रश्न जो है स्पेसिफिकली बिहार के बारे में पूछ रहा है। तो यहाँ पे आपने लिखा है कि भाई जो उत-, जो इंटेंसिव कल्टीवेशन हम कर सकते हैं, जाहिर सी बात है कर सकते हैं क्योंकि आप सही समय पे सही टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करोगे तो एक ही खेत में बार-बार आप खेती कर सकते हो। और आपने आगे क्या लिखा है, अच्छा benefits of farm mechanization in Bihar. देखिए ये जो आपने स्कोप लिखा है ना, बेसिकली आपने क्या किया है कि बस एक खाना पूर्ति की है। यहाँ पे आपको लिखना चाहिए था कि अब हम लोग ड्रोन्स का इस्तेमाल करने लगे हैं, अब यहाँ पे हम लोग, अ, सोलर पंप्स का इस्तेमाल करने लगे हैं, इवन कि रोड्स यूनिवर्सिटी के द्वारा अब लेजर स्केयर क्रो का इस्तेमाल होने लगा। पहले क्या करते थे कि चिड़िया या फिर जानवरों को भगाने के लिए हम लोग पटाखों का इस्तेमाल करते थे, जिससे प्रदूषण फैलता है। लेकिन अब रोड्स यूनिवर्सिटी ने क्या किया है, लेजर का इस्तेमाल करना शुरू किया है, जो कि ऐसे रंग का होता है जो ह्यूमन आई को पता नहीं चलता है, लेकिन जानवर या फिर पक्षियों को वो डरा के भगा देता है। या फिर भारत का एक बहुत विकट जो प्रॉब्लम है वो है स्टबल बर्निंग, यानी जिसको हम लोग देखते होंगे ठंडे के समय में पूरा गैस चेंबर बन जाता है दिल्ली, तो स्टबल बर्निंग के जगह पे स्टबल मैनेजमेंट के लिए भी अब फार्म मैकेनाइजेशन का इस्तेमाल सरकार प्रमोट कर रही है। इन सबको के बारे में अगर आप यहाँ पे जानकारी दिए होते तो वो ज्यादा उपयुक्त होता। चलिए खैर आगे देखते हैं। Benefits of farm mechanisation in Bihar, Bihar में फार्म मैकेनाइजेशन से क्या फायदा होगा? टाइमलाइननेस ऑफ ऑपरेशन, बिल्कुल सही, समय सीमा के अंदर आप अपने सारी गतिविधियों को पूरा कर पाएंगे। परसीजन ऑफ ऑपरेशन, फिर जैसे अभी हमने आपको क्या बताया था कि ड्रोन टेक्नोलॉजी आने पे क्या होता है कि इंसेक्टिसाइड और पेस्टिसाइड आप व्यर्थ ही इस्तेमाल नहीं करते और सही एकदम प्रिसाइज ऑपरेशन करते हो। फिर आपने क्या लिखा है, इंप्रूव the work environment, जाहिर सी बात है कि अब लोड कम रहेगा आप पे काम करने का तो वर्क एनवायरनमेंट अच्छा हो जाएगा। यहां पे आप एक चीज और डाल सकते थे कि since the younger generation is more inclined towards technology and by introduce, introduction of technology in the farming sector we can attract more young people to this sector. अर्थात कि जो यंग जनरेशन होता है उनका टेक्नोलॉजी के प्रति रुझान ज्यादा होता है और अगर आप कृषि के क्षेत्र में अगर टेक्नोलॉजी को बढ़ावा देते हो तो आप और ज्यादा यंग जनरेशन के लोगों को आप इस क्षेत्र की तरफ अट्रैक्ट कर सकते हो। चलिए, reduction of drudgery of labour, जाहिर सी बात है ड्रजरी कम होगा यानी कि बोरियत भरे जो काम होंगे उससे आपको छुटकारा मिल जाएगा। फिर आपने क्या लिखा है, reduction of loss of crop and food products, तो सही समय पे आप खेती करोगे, सही समय से कटाई करोगे, सही समय से उसका पैकेजिंग वगैरह कर दोगे तो बर्बादी कम होगी। इंक्रीज प्रोडक्टिविटी ऑफ लैंड, उत्पादकता बढ़ जाती है। Increase economic return to farmer, देखिए increase economic return of farmer में ना इस पॉइंट को आप इंक्रीज कर सकते थे, एक्सटेंड कर सकते थे, लिख सकते थे बाय रिड्यूसिंग लेबर कॉस्ट, क्योंकि आप जब मैकेनाइजेशन कर देते हो तो अब आपको कम लोगों की जरूरत पड़ती है उत्पादन करने के लिए। फिर आपने क्या लिखा है, इंक्रीज डिग्निटी ऑफ फार्मर, सही बात है भाई, कमाई अगर बढ़ने लगेगी तो लोगों की डिग्निटी बढ़ेगी। Progress and prosperity in rural area, देखिए इसमें आप एक काम कर सकते थे, आप यहाँ पे जो ड्रोन दीदी के बारे में आपने सुना होगा, ड्रोन दीदी या लखपति दीदी, तो यहाँ पे आप एक पॉइंट और जोड़ सकते थे कि थ्रू इंट्रोडक्शन ऑफ ड्रोन दीदी एंड लक्ष-, एंड Lakhpati Didi, by the mean of farm mechanisation we can also achieve women empowerment, यानी महिला सशक्तिकरण में भी सहयोगी सिद्ध हो सकता है फार्म मैकेनाइजेशन। चलिए खैर इतने पॉइंट्स आपने लिखे हैं, अच्छे लिखे हैं।
अब अपने चैलेंजेस के बारे में जानकारी दी है कि इसमें हमारे चैलेंजेस क्या है। पहला तो है स्मॉल एंड फ्रेगमेंटेड लैंड, सही बात है, अगर छोटी जमीन होगी तो वहां पे मैकेनाइजेशन करना उतना आसान नहीं होता। फिर आपने क्या लिखा है, less investing capacity of farmer, जाहिर सी बात है कि गरीब किसान होते हैं, कहां से महंगे मशीन खरीद पाएंगे। लैक ऑफ ट्रेंड मैन, यानी कि जो लोग हैं उनके पास जानकारी कम है, यानी कि ट्रेनिंग कम है। High cost of machine, machine महंगे हैं। यहाँ पे आप एक जानकारी और दे सकते थे, lack of awareness. Lack of awareness इसलिए भी बोलेंगे कि बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो सक्षम हैं मशीन खरीदने के लिए, लेकिन उनके पास जानकारी ही उपलब्ध नहीं है कि ऐसी भी टेक्नोलॉजी हमारे पास आ चुकी है जिससे कि हम बहुत बोरियत वाले काम या बहुत खतरनाक काम खुद ना करके मशीनों से करवा लें खेती बाड़ी में। तो यहाँ पे आप एक पॉइंट जोड़ सकते थे। फिर आपने क्या लिखा है, way forward. Government should take step to train people for different machine operation. Investing capacity should be increased by farmers and government should also provide subsidies. Machine cost should be adequate, uh, should be adequate amount. देखिए आपने यहाँ पे जो वे फॉरवर्ड लिखा है ना, आपको लग रहा है, आपके आंसर से लग रहा है ना कि सरकार इनमें से कोई भी कार्य नहीं कर रही है, जबकि सच्चाई यह है कि आपने जो भी बातें यहाँ पे लिखी है ना, सबके लिए कोई ना कोई कार्यक्रम चल रहा है। यहाँ पे आपको लिखना चाहिए था ना गवर्नमेंट इनिशिएटिव्स, वे फॉरवर्ड की जगह पे आपको यहाँ पे क्या लिखना चाहिए था कि government initiatives for, uh, supporting farm mechanisation. यहाँ पे पीएम कुसुम योजना के बारे में आप जानकारी दे सकते थे। अब बिहार के संदर्भ में अगर बात की जाए तो बिहार में कृषि यंत्र यो, यंत्रीकरण योजना चल रही है, जिसके तहत क्या हो रहा है कि सरकार 40 से 80% सब्सिडी दे रही है फार्म मैकेनाइजेशन के लिए। फिर कृषि यंत्र बैंक चल रहे हैं जहां पे कि अगर आपके पास फार्म मशीन्स हैं और आप भाड़ा पे लगाना चाहते हैं तो आप भाड़ा पे दे सकते हैं, अगर आपके पास उपलब्ध नहीं तो आप भाड़ा पे ले सकते हैं। और सरकार ये व्यवस्था सुनिश्चित करेगी कि किसी को भी, चाहे भाड़ा पे देने वाले चाहे भाड़ा पे लेने वाले को कोई नुकसान ना हो। तो यहाँ पे सरकार कृषि यंत्रीकरण के लिए क्या-क्या कर रही है उसके बारे में अगर आप जानकारी दिए होते ना तो आपका आंसर का जो आउटकम होता वो और ज्यादा पॉजिटिव होता, जो कि आपने यहाँ पे नहीं किया है। चलिए यहाँ पे आपने कंक्लूजन लिखा है। कंक्लूजन आपने क्या लिखा है? Farm mechanization is dynamic technology. It involves the changes in agriculture in a state country. It will help in maintaining the eco-friendly sustainable agriculture with global competitive output. चलिए ये भी आपने जो लिखा है अच्छा कंक्लूजन लिखा है, लेकिन यहाँ पे अगर आप एक काम करते ना, इतना बड़ा कंक्लूजन नहीं लिखे, अगर आप एक लाइन में लिख देते कि without implementation of farm mechanization we will be unable to achieve the targets of sustainable development goal 1 and goal 2, यानी जीरो हंगर और न्यूट्रिशियस फूड फॉर ऑल। तो ये जो दोनों जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल के टारगेट 1 और टारगेट 2 है वो हम मिस कर जाएंगे अगर हम फार्म मैकेनाइजेशन के ओर कदम नहीं बढ़ाते हैं। तो खैर ये तो था सारी जानकारी। फिर देखिए आपने एक बहुत बड़ी गड़बड़ क्या कर दी है, आपने क्वेश्चन को ठीक से नहीं पढ़ा है। क्वेश्चन में यहां पे बोल दिया गया है कि भाई आपको शॉर्ट नोट्स लिखना है।
शॉर्ट नोट्स जनरली मैक्सिमम दो पेज तक जाना चाहिए, मैक्सिमम डेढ़ पेज तक भी लिखिएगा तो आपसे कोई गलती नहीं होगी। ये पॉइंट्स जो है प्रिसाइज और इफेक्टिव होने चाहिए। आपने क्या किया है ना, बहुत सारे अनर्गल चीजों से इस कॉपी को भर दिया है और उसका नतीजा ये हुआ है कि आपने लगभग लगभग ढाई तीन पेज तक आंसर लिखा है। तो आपको एक चीज और ध्यान देनी होगी कि आप जब एक्चुअल एग्जाम में होंगे ना तो आपके पास इतना समय नहीं होगा कि आप इतने लंबे आंसर लिख पाए, वो भी शॉर्ट नोट्स में। तो आपको ये इस चीज पे भी थोड़ा काम करना पड़ेगा कि आपको अपने आंसर को लिमिटेड वर्ड्स में और इफेक्टिव तरीके से लिखना होगा। खैर, प्रयास अच्छा था, प्रयास से ही अगले प्रयास के ओर आप जब बढ़िएगा तो सुधार की गुंजाइश होगी और इस सुधार के पथ में हम भी आपके सहयात्री बनेंगे। चलिए, इसी के साथ अगले वीडियो में आपसे मुलाकात होगी, तब तक के लिए आप सभी को धन्यवाद। Destination IAS 70वीं BPSC Mains के लिए इस 28 मई से आपके लिए लेकर आ रहा है एक मेंस आंसर राइटिंग सेशन। इस आंसर राइटिंग सेशन में हम लोग 50 बच्चे ऑनलाइन और 50 बच्चे ऑफलाइन का ही एडमिशन लेंगे, सो that हम 72 घंटों के अंदर आपकी कॉपी चेक करके आपको हम रिव्यू दे सके। और इस सीरीज में सबसे महत्वपूर्ण बात यह होगी कि हम लोग आपको ना सिर्फ प्रश्न देंगे बल्कि साथ ही साथ आपको प्रश्नों के मॉडल आंसर भी उपलब्ध करवाएंगे। तो 70वीं बीपीएससी के मेंस को लेकर अगर आप चिंतित हैं तो हो जाइए चिंता मुक्त, क्योंकि 28 मई से आप जुड़ने वाले हैं Destination IAS के साथ।
हमारे इस मेंस बैच में एनरोल करने के लिए नीचे दिए गए नंबर पर संपर्क करें।